एक दिन गौतम बुद्ध अपनी सिस्सों के साथ एक दम सांद बैठे हुए थे उन्हें इस प्रकार बैठा हुआ देख सिस्स चिंतित हुए कि कहीं वह आस्वास्त तो नहीं है एक सिस्स ने उनसे पूँचा कि आज वह मोन क्यों बैठे हैं क्या सिस्सों से कोई गलती हो गई है इसी बीच एक अनसे सिस्स ने पूँचा कि क्या वह आस्वास्त हैं पर बुद्ध मोन रहे तब ही कुछ दूर खड़ा ब्यक्ति जोर से चिलाया आज मुझे सवा में बैठने की अनुमती क्यों नहीं दी गई बुद्ध आँखे बंद करके ध्यान मग्न हो गई और ब्यक्ति फिर से चिलाया मुझे प्रवेश की अनुमती क्यों नहीं मिली इसी बीच एक उदार सिस्स ने उसका पच्छ लेते हुए कहा कि उसे सवा में आने की अनुमती प्रदान की जाय बुद्ध ने आँखे खोली और बुली नहीं वह अचूत है उसे अग्या नहीं दी जा सकती यह सुनकर सिस्सों को बड़ा आश्चर हुआ बुद्ध उनके मन का भाव समझ गए और बोले हाँ वह अचूत है इस पर कई सिस्स बोले हमारे आश्रम में जात पार का कोई भेद ही नहीं फिर वह अचूत कैसे हो गया तब बुद्ध ने संजा आज वह कुरोधित होकर आया कुरोध से जीवन की एकागरता भंग होती है कुरोधी प्यक्ति प्रया मानसित हिंसा कर बैठता है इसलिए जब तक वह कुरोध में रहता है तब तक अचूत होता है इसलिए उसे कुछ समय एकांत में खड़े रहना चाहिए कुरोधित सिस्स भी बुद्ध की बाते सुन रहा था पस्ताप की अगनी में तब कर वह समच चुका था कि अहिंसा ही मनुस का महान कर तब बबरमधर में वह बुद्ध के चैनों में गिर पड़ा और कभी कुरोध ना करने का प्रण दिया आस्साय यह है कि कुरोध की कारण व्यक्ति अनर्ध कर बैठता है और पच्छताबा उसे बाद में होता है जिसका कोई लाव नहीं मिलता इसलिए हमें कुरोध नहीं करना चाहिए असल माइने में कुरोधित व्यक्ति अचुद हो जाता है और उसे अकेला छोड़ देना चाहिए कुरोध करने से तन, मन और धन तीनों की हानी होती है कुरोध से ज़्यादा हानी कारक कोई और बस्तू नहीं